Hello everyone and a very warm welcome to SEEKHSHA. Guys, this is lecture number six जिसके अंदर हम कंप्यूटर साइंस के कुछ एमसीक्यूज देखेंगे NCERT में से। Okay, so without wasting much time will proceed. And question दिखाने से पहले ये एमसीक्यू कोर्स है एक तो आपका जो एमसीक्यू कॉम्बो कोर्स है, इसके अंदर पीडीएफ का एक्सेस आपको ऑलरेडी मिलता है जो भी यूट्यूब के ऊपर लेक्चर्स हो रहे हैं। Industrial relations, labour law, social security, GAP के एमसीक्यूज रहेंगे। और अगर आप चाहें तो uh, सिर्फ यूट्यूब की फाइल्स का एक्सेस लेना चाहते हैं तो वो भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, बट I will suggest कि आप ये एमसीक्यू कॉम्बो कोर्स लें और UPSC EPFO code use करके 50% ऑफ का भी फ़ायदा उठाएं। चलिए पहला question, which among the following is a characteristic of big data. इनमें से क्या बिग डाटा का एक करेक्टरिस्टिक है? Option A velocity, B volume, C value, D all of the above. Velocity, volume, value, all of the above. तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर होगा option D all of the above. Velocity, volume, value, all of the above, तीनों आएंगे। देखो बिग डाटा बेसिकली होता क्या है, इंटरनेट के ऊपर करोड़ों लोग हैं, ठीक है, और हर कोई इंटरनेट के ऊपर कोई ना कोई एक्टिविटी फॉर्म कर रहा है। अब जैसे स्नैपचैट जैसी एप्लीकेशन है, वहाँ पर आप अपनी फ़ोटोज़ अपलोड कर रहे हो, ईमेल पे आप अपनी वीडियोस ईमेल सेंड कर रहे हो, स्काइप कॉल्स कर रहे हो, फेसबुक पे आप स्टेटस अपडेट कर रहे हो, व्हाट्सएप के ऊपर नॉन स्टॉप आप मैसेजेस सेंड कर रहे हो, Twitter message, LinkedIn accounts, apps आप डाउनलोड कर रहे हो, नेटफ्लिक्स के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर आप वीडियोस देख रहे हो, अभी भी आप यूट्यूब के ऊपर एक वीडियो देख रहे हो। तो ये क्या है, सब डाटा जनरेट हो रहा है ना, गूगल के ऊपर आप सर्च कर रहे हो, तो इसको हम बोलते हैं बिग डाटा। अब ये बिग डाटा के करेक्टरिस्टिक्स यही है ना, वॉल्यूम बहुत ज़्यादा है, पूरी दुनिया इंटरनेट को यूज़ कर रही है, पूरी दुनिया यूट्यूब को यूज़ कर रही है, कितना डाटा क्रिएट हो रहा है, कितने वीडियोस अपलोड हो रहे हैं, पर मिनट में कितने वीडियोस अपलोड हो रहे हैं, तो वॉल्यूम बहुत ज़्यादा है। और वॉल्यूम के साथ वेलोसिटी है। ऐसा तो है नहीं कि अभी अगर मैं आपके लिए वीडियो अपलोड कर रहा हूँ यूट्यूब पे तो सिर्फ मैं ही अपलोड कर रहा हूँ, करोड़ों लोग एक साथ वीडियो अपलोड कर रहे हैं, बहुत स्पीड से डाटा आ रहा है। ऐसा नहीं है कि एक एक करके थोड़ा थोड़ा डाटा आ रहा है, बहुत स्पीड से डाटा आ रहा है, वैरायटी आ रही है डाटा की। कहीं पर यूट्यूब के ऊपर एजुकेशनल वीडियो अपलोड हो रहे हैं, कहीं पर एंटरटेनमेंट वीडियो अपलोड हो रहे हैं, वैरायटी है, वेरेसिटी है, वैल्यू है। ये डाटा बहुत कीमती है। मैं तो हमेशा बोलता हूँ कि डाटा से कीमती कोई चीज़ नहीं है। और अल्टीमेटली आज के टाइम में जो ये फ्री डाटा वाला एक कंसेप्ट है, जो फ्री के चक्कर में इंटरनेट के ऊपर हम वेरियस यूजेजेस करते हैं, जैसे आप फ्री पीडीएफ डाउनलोड करने के चक्कर में रहते हो, वो अल्टीमेटली फ्री नहीं है। उसमें आप एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ उसको दे रहे हो, वो दे रहे हो अपना डाटा। तो जो आपने अपना डाटा उसको दे दिया, उससे कीमती कुछ भी नहीं है। अल्टीमेटली वो उसको कितना यूज़ करेगा, कहाँ कहाँ यूज़ करेगा, you don't know, है ना। तो वो डाटा बहुत प्रीशियस चीज़ है, फ्री कुछ भी नहीं होता। मैं तो हमेशा ये बोलता हूँ, दुनिया के अंदर फ्री कुछ भी नहीं होता। आप अभी नौकरी करोगे, आप जब पेपर क्लियर करने के बाद you will go to the job. तो उसमें भी एक कंसिडरेशन रहती है सैलरी। चलो मैं मान के चलता हूँ कि आप ईमानदार लोग हो, आप करप्ट नहीं होगे, ठीक है, आप करप्ट नहीं हो, आप इधर उधर से कहीं से पैसा नहीं खा रहे, लेकिन फिर भी सैलरी तो एक कंसिडरेशन रहेगी ना जिसके लिए आप काम करोगे अल्टीमेटली। तो वो सैलरी भी एक कंसिडरेशन है। समाज सेवा के साथ साथ आपको कहीं ना कहीं पैसा चाहिए, तो फ्री कोई क्यों आपको कोई डाटा फ्री देगा? कोई इंस्टीट्यूट, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन आपको फ्री में कुछ क्यों प्रोवाइड करती है अपार्ट फ्रॉम गवर्नमेंट? गवर्नमेंट के भी दो रीजंस होते हैं, बट फिर भी अगर मैं कहूँ कि यार NCERT की जो वेबसाइट है, ठीक है, एक वेबसाइट आती है NCERT की, अगर आप गूगल सर्च करोगे उस पर आप जितनी भी NCERTs हैं सिक्स क्लास से लेकर के ट्वेल्थ क्लास की NCERTs को आप फ्री में डाउनलोड कर सकते हो। लेकिन सरकार भी फ्री में नहीं कर रही, सरकार का तो काम ही है ना, सरकार टैक्स भी तो ले रही है, ठीक है, सरकार सड़क बनाती है तो टैक्स लेती है, फ्री में वो भी कुछ नहीं कर रही, कैसे करेगी? हर किसी को रिसोर्स चाहिए, जो आपको फ्री में पीडीएफ प्रोवाइड कर रहा है उसको भी कहीं ना कहीं से तो रिसोर्स चाहिए ना, वो कहीं से तो रिसोर्स क्रिएट होगा ही होगा। Second question, gyroscope is a sensor, computer chip, big hard disk या फिर ऑपरेटिंग सिस्टम। सिंपल क्वेश्चन है, दो पढ़ा हुआ हो तभी आंसर होता है। ओके, आंसर होगा ऑप्शन ए सेंसर। गायरोस्कोप जो है आपका सेंसर होता है। देखो अब आपका मोबाइल है, मोबाइल के अंदर आपका मोड होता है ना कि आपने मोबाइल को अगर सीधा पकड़ा है तो आपको वर्टिकली दिख रहा है, अगर आप उसको फिर टेढ़ा कर देते हो, हॉरिजॉन्टल कर देते हो टाइप वगैरह करने के लिए या कुछ स्क्रीन पे देखने के लिए, तो वो ऑटोमेटिकली हॉरिजॉन्टल हो जाता है। जैसे हम यूट्यूब चलाते हैं तो अगर हमने फ़ोन को सीधा पकड़ा है तो हमें छोटी स्क्रीन दिखती है, हम उसको स्लांट कर देते हैं तो वो उसी फॉर्म में आ जाता है। तो डिस्प्ले ऑटोमेटिकली चेंज हो रहा है, जैसे हम अपने फ़ोन को पकड़ रहे हैं उसके मूवमेंट के हिसाब से वो चेंज हो रहा है। तो डेफिनेटली अगर वो चेंज हो रहा है तो कोई ना कोई उसके अंदर सेंसर है जिससे मोबाइल को पता चल रहा है कि हाँ जी जो ओरिएंटेशन है वो चेंज हो गई है। तो इसमें दो मेनली सेंसर आते हैं, एक होता है एक्सेलरोमीटर और एक होता है गायरोस्कोप, जो मोबाइल के आपके सेंसर्स होते हैं जो आपके डिस्प्ले को चेंज करते हैं। एक्सेलरोमीटर क्या करता है, वो फ़ोन की ओरिएंटेशन को डिटेक्ट करता है कि फ़ोन किस तरीके सीधा है या फ़ोन हॉरिजॉन्टल है। तो एक्सेलरोमीटर का काम ये होता है। जो गायरोस्कोप सेंसर होते हैं वो आपकी जो हैंड है ना उसकी मूवमेंट को ट्रैक करते हैं कि क्या आपका हैंड मूव हुआ है, ठीक है। तो ये बेसिकली दो सेंसर्स होते हैं, एक्सेलरोमीटर और गायरोस्कोप, जो आपके डेली लाइफ के अंदर आपका काम कर रहे हैं। क्योंकि हर किसी के पास स्मार्टफोन है आज की डेट में, हर किसी के स्मार्टफोन के अंदर ये बड़ा बेसिक सा फीचर होता है जिसमें आपकी डिस्प्ले ओरिएंटेशन चेंज हो जाती है जिस तरीके से आप फ़ोन होल्ड करोगे। तो अल्टीमेटली डेली बेस क्वेश्चन है ये एक तरीके से। हम सोचते नहीं है कभी कि यार ये जो फ़ोन के अंदर हो रहा है, ये जो डिस्प्ले ऐसे चेंज हो रही है तो ये क्या किसी सेंसर की वजह से हो रही है? हाँ, तो किस सेंसर की वजह से हो रही है, क्या उसको कुछ बोलते हैं? तो उसको एक्सेलरोमीटर और गायरोस्कोप बोलते हैं।
ये क्वेश्चन हम ऑलरेडी प्रीवियस ईयर के अंदर भी डिस्कस कर चुके हैं क्लाउड कंप्यूटिंग पर मैंने यहाँ पर दोबारा से ऐड कर दिया है क्योंकि क्लाउड कंप्यूटिंग का टॉपिक था। So cloud computing technology refers to option A a set of algorithms that solve problems using fuzzy logic ठीक है सेट ऑफ एल्गोरिदम है जो प्रॉब्लम सॉल्विंग के लिए। दूसरा many computers interconnected through wireless networks and satellites तीसरा a distributed computer architecture that provide software infrastructure and platform just as required by application users. Computer architecture है, आपको कोई सॉफ्टवेयर यूज़ करना है, इंफ्रास्ट्रक्चर या प्लेटफॉर्म यूज़ करना है तो आप उसको यूज़ कर सकते हो। आपको उसके लिए अलग से उस सॉफ्टवेयर को परचेज करने की जरूरत नहीं है, सब्सक्रिप्शन बेस है। तो ऑप्शन सी है। ऑप्शन डी फ्यूचरिस्टिक टेक्नोलॉजी जो क्लाउड्स को यूज़ करेगा परफॉर्मिंग कंप्यूटिंग, ये तो देखो बिल्कुल ही अनरियलिस्टिक है। आंसर इसका मैं पहले भी बता चुका हूँ आपको, आंसर सी होगा। तो क्लाउड कंप्यूटिंग क्या होता है, जैसे आप फॉर एग्जांपल आपको स्टोरेज चाहिए, एक्स्ट्रा स्टोरेज चाहिए, तो उसके लिए पहले आप क्या करते थे, पहले आप सीडीज खरीद के लेके आते थे, पेन ड्राइव्स या हार्ड डिस्क खरीद के लेके आते थे। आज की डेट में आपको कुछ खरीदने की जरूरत नहीं है, आप एक अकाउंट बना लो online, for example one drive या ड्रॉप बॉक्स, उसके ऊपर आप अपने सारे सामान को स्टोर कर सकते हो, ठीक है ना। तो आपको किसी चीज़ को संभाल के रखने की ज़रूरत है, आपने उस पर स्टोर कर दिया, आप उसमें क्या कर लेते हो, स्टोरेज ले लेते हो, ठीक है। तो वो आपको क्या प्रोवाइड कर रहे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर या प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर रहे हैं, वो क्या है, क्लाउड कंप्यूटिंग है। तो क्लाउड कंप्यूटिंग इमर्जिंग ट्रेंड है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के अंदर, जहां पर आपको कंप्यूटर बेस्ड सर्विसेज प्रोवाइड की जाती हैं ओवर द इंटरनेट, या जिसको ओवर द क्लाउड आप बोलते हो, और यूजर इसको कहीं से भी यूज कर सकता है। अब पेन ड्राइव तो आपके पास जो पहले होती थी उसको आप कहीं लेके जाओगे तो वो आप यूज कर पाओगे ना, उस पेन ड्राइव को आपके पास होनी चाहिए वो। लेकिन अब आपने कुछ वन ड्राइव पे अपलोड कर दिया तो आप आपको ज़रूरी नहीं है कि आपने जिस सिस्टम से अपलोड किया था उसी पे, आप किसी भी डिवाइस पे पासवर्ड और यूज़र नेम यूज़ करके कर सकते हो। अब सर्विसेज सिर्फ स्टोरेज नहीं, सॉफ्टवेयर भी आपको प्रोवाइड किए जाते हैं क्लाउड कंप्यूटिंग के ऊपर, हार्डवेयर भी, सर्वर प्रोवाइड होता है, जैसे डेटाबेस सब आता है उसमें। तो क्लाउड सर्विसेज की जब हम बात करते हैं ना, तो तीन स्टैंडर्ड्स आ जाते हैं, जिसमें infrastructure as a service, platform as a service और सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस आता है। यही आपके क्वेश्चन के अंदर भी था, देखो डायरेक्टली उन्होंने NCERT से उठाया ना, इंफ्रास्ट्रक्चर, प्लेटफॉर्म, सॉफ्टवेयर, ठीक है, ये तीनों एलिमेंट आ जाते हैं इसके अंदर। तो एक एक करके देखें, infrastructure as a service, infrastructure as a service के अंदर क्या हो गया, डिफरेंट काइंड ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर, जैसे आपको सर्वर प्रोवाइड हो गया, ठीक है, storage and backup facility, network components, operating system, ये सब आपको एज अ सर्विस प्रोवाइड कर देगा ऑनलाइन ही वो। प्लेटफॉर्म एज अ सर्विस के अंदर क्या हो गया, अब देखो जी, कई ऐसी एप्लीकेशंस होती हैं जिनको डेवलप, टेस्ट या डिलीवर करने के लिए आपको एक पर्टिकुलर टाइप ऑफ सॉफ्टवेयर चाहिए। फॉर एग्जाम्पल आपको कोई एप्लीकेशन डेवलप करनी है और वो माई एसक्यूएल या पाइथन यूज़ करके होगी। अब आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप माई एसक्यूएल या पाइथन को पहले अपने सिस्टम के अंदर कॉन्फ़िगर करोगे। दूसरा आपके पास क्या है, आप किसी क्लाउड सर्विस प्रोवाइडर के पास जाओगे, जैसे अपाचे सर्वर, वो ऑलरेडी आपको My S Q L and Python pre installed provide कर देंगे अपने वेबसाइट के ऊपर या अपने सर्वर के ऊपर, और आप वहाँ पर जाकर के सीधा अपनी एप्लीकेशन को डेवलप, टेस्ट और डिलीवर कर सकते हो। तो ये हो गया प्लेटफॉर्म एज अ सर्विस, जो आपको बेसिकली अब आपको ज़रूरत ही नहीं है कि आप अलग से अपने लिए वो, अ, एक पर्टिकुलर एप्लीकेशन को इंस्टॉल करो, एग्जीक्यूट करो। फिर आ जाता है software as a service. Software as a service जैसे ऑन डिमांड एक्सेस है आपको सॉफ्टवेयर का, जैसे गूगल डॉक्स हो गया, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 365 आप ऑनलाइन यूज कर सकते हो, ड्रॉप बॉक्स हो गया। तो ये क्या है, सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस के एग्जाम्पल्स हैं। Next question, which among the following statement is correct? Digital footprint is always active, हमेशा एक्टिव होता है digital footprint. Option B, digital footprint is always passive. Option C, digital footprint can be active and passive. Option D, none of the above. तो यहाँ पर क्या करेक्ट आंसर है? ऑप्शन ए है D, none of the, sorry ये ऑप्शन डी नहीं है यहाँ पर आंसर, यहाँ पर आंसर आपका होना चाहिए digital footprint can be active as well as passive. यहाँ पर आंसर सी होना चाहिए बेटा, डी नहीं है, ठीक है, आंसर सी होगा इसका। अब देखो डिजिटल फुटप्रिंट होता क्या है, अगेन आप कंप्यूटर के ऊपर इंटरनेट चलाते हो, ठीक है, अपने फ़ोन के ऊपर, कंप्यूटर के ऊपर, तो अल्टीमेटली आप जो भी कर रहे हो, आप गूगल पे कुछ सर्च भी कर रहे हो ना, तो वो एक तरीके का आपका फुटप्रिंट क्रिएट कर रहा है। जैसे अगर आप डेजर्ट के अंदर वॉक करते हो या आइस के अंदर वॉक करते हो तो आपके फुट मार्क्स आ जाते हैं ना, वैसे ही आप इंटरनेट के ऊपर कुछ भी कर रहे हो तो उसके फुट मार्क्स क्रिएट हो रहे हैं ऑनलाइन। अब इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल देखो, आप गूगल के ऊपर कुछ सर्च करके देखो, ठीक है, आप कुछ भी सर्च करते हो ना, उसके बाद आप कोई भी अपनी सोशल मीडिया की प्रोफाइल चला लो, फेसबुक, इंस्टाग्राम, यूट्यूब, तो वो आपको जो आपने सर्च किया ना उससे रिलेटेड एड्स दिखानी शुरू कर देता है। फॉर एग्जांपल आप, अ, गूगल पे सर्च करो ट्रिप टू मनाली, ठीक है, उसके बाद जब आप अपना सोशल मीडिया खोलोगे या यूट्यूब खोलोगे तो आपको एड्स जो दिखेंगी वो टूर, टूरिस्ट की दिखेंगी, मनाली टूर से रिलेटेड वेरियस वेबसाइट्स की। तो क्यों? क्योंकि वो डिजिटल फुटप्रिंट आपका क्रिएट हो गया एक। सिमिलरली जब आप किसी, <laughs> अगेन आप कहोगे सर आप तो पीछे ही पड़ गए, जब आप फ्री के लालच में जाते हो वेबसाइट्स के ऊपर, वहाँ पर आपका एक डिजिटल फुटप्रिंट क्रिएट हो रहा है, ठीक है, डिजिटल फुटप्रिंट क्रिएट हो रहा है। अब कई बार डिजिटल फुटप्रिंट हमारी नॉलेज से क्रिएट होता है, कई बार हमारी बिना नॉलेज के क्रिएट होता है। अब जैसे आपने जो गूगल किया, आपको पता है कि हाँ यार आपका एक डिजिटल फुटप्रिंट क्रिएट हो रहा है, ठीक है, आप किसी वेबसाइट पे गए, ठीक है, आपने वहाँ पर कोई फॉर्म सबमिट कर दिया, आपने अपनी ईमेल आईडी डाल दी, अपना मोबाइल नंबर डाल दिया, आपको पता है, ठीक है, कंप्यूटर आईपी एड्रेस, आपका लोकेशन। जैसे हम कोई एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हैं वो पहले ही हमसे चार सवाल नहीं पूछ लेता, application can access your location, application can access your, uh, phone data, application can access your mobile number, और हम एक्सेप्ट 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 भी करते रहते हैं बिना सोचे समझे कि यार ये एप्लीकेशन का, अ, डेवलपर कौन है और ये मेरा सारा डाटा जा कहाँ रहा है अल्टीमेटली। बट हमको तो लालच होता है ना, बस एप्लीकेशन यूज़ करना है, बस फ्री, जो फ्री तो इंडिया के अंदर फ्री चीज़ें जो है वो सबसे बड़ा रीज़न है साइबर क्राइम्स का, साइबर थ्रेट्स का, क्योंकि हमारे यहाँ पर ना हम लालची हैं, हमको एक चीज़ अगर कोई फ्री दिख जाए ना तो हम बावले से हो जाते हैं, पगला जाते हैं एकदम कि यार ये फ्री मिल रही है। अगर किसी आदमी ने हज़ार रुपये किसी चीज़ के लिए दिए हैं और दूसरी तरफ उसने दे चुका है और दूसरी तरफ उसकी फ्री है, तो वो हज़ार रुपये की चीज़ को बाद में देखेगा, पहले जाकर के फ्री वाली, पहले फ्री का सामान बटोर लें, वही वाली चीज़ होती है यहाँ पर। तो जो भी आप डाटा आपका डिजिटल फुटप्रिंट क्रिएट हो रहा है वो एडवर्टाइजमेंट के लिए यूज़ किया जाता है, या फिर उसको मिसयूज़ भी किया जा सकता है, उसको एक्सप्लॉइट भी किया जा सकता है। अक्सर आप देखते हो सोशल मीडिया के ऊपर फेक प्रोफाइल्स बन जाती हैं, कैसे बनती हैं? आपके पास जहाँ किसी कंपनी में आप कभी विजिट भी नहीं किए, जिसका आपने नाम भी नहीं सुना, उन कंपनीज के पास आपके फ़ोन आ जाते हैं, उनको आपका नाम पता होता है, एड्रेस पता होता है, सब कुछ पता होता है अपने प्रोडक्ट बेचने के लिए। कैसे होता है वो? मिसयूज़ है वो, ठीक है जी। तो दो काइंड होते हैं डिजिटल फुटप्रिंट के, एक होता है एक्टिव जिसमें आप इंटेंशनली अपना डाटा ऑनलाइन सबमिट कर रहे हो, ठीक है। जैसे जब आप फ्री पीडीएफ डाउनलोड करते हो वो कह देता है हाँ भाई अपनी ईमेल नंबर और फ़ोन नंबर दे दे, ठीक है, वो आपका एक्टिव हो गया। पैसिव हो गया जहाँ पर अनइंटेंशनली आपको पता ही नहीं चल रहा, आप कोई मोबाइल ऐप या कोई वेबसाइट यूज़ कर रहे हो और उसने आपका सारा डाटा ले लिया लेकिन आपको पता ही नहीं है, तो वो पैसिव डिजिटल फुटप्रिंट होता है। चलिए, with this we come to the end of this particular lecture guys, and Telegram link description में ज्वाइन कर सकते हैं, कोई भी डाउट हो व्हाट्सएप, मेल और कमेंट भी कर सकते हैं, एंड चैनल को जरूर सब्सक्राइब एंड शेयर करेंगे। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, till then take care and bye.